हेलो स्टूडेंट, मैं दीक्षा, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज ऐसे जननायक की बात करेंगे जिनकी लोकप्रियता के कारण उन्हें जननायक कहा जाता है। कर्पूरी ठाकुर, जिनका जन्म भारत के स्वतंत्रता सेनानी, शिक्षक, राजनीतिक, बिहार राज्य के दूसरे उप मुख्यमंत्री और दो बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं। लोकप्रियता के कारण उन्हें जननायक कहते हैं। और कर्पूरी ठाकुर का जन्म भारत में ब्रिटिश शासनकाल के दौरान समस्तीपुर के एक गांव पितौनछिया, जिसे अब कर्पूरी ग्राम कहा जाता है, वहां 24 जनवरी 1924 को हुआ था। इनका निधन 17 फरवरी 1988 को हुआ। यह 22 दिसंबर 1970 से 2 जून 1971 तक तथा 24 जून 1977 से 21 अप्रैल उन्नीस सौ उन्यासी के दौरान दो बार बिहार के मुख्यमंत्री पद पर रहे। जनवरी 2024 को उन्हें मरणोपरांत भारत सरकार द्वारा भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया जाएगा। आज हम इस क्लास के अंतर्गत जानेंगे इनके व्यक्तित्व के बारे में कि इनका किस तरीके का व्यक्तित्व रहा। यह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के आर्टिकल के संदर्भ में इसको संदर्भित किया गया। सामाजिक न्याय के नायक कर्पूरी ठाकुर। समाज के पिछड़े और वंचित वर्गों को सशक्त बनाने के लिए जननायक कर्पूरी ठाकुर ने एक ठोस कार्य योजना बनाई थी। ऐसा ही तरीके से आगे बढ़े, इसके लिए पूरा एक तंत्र तैयार किया था। बस वह उनके सबसे प्रमुख योगदानों में से एक है। उन्हें उम्मीद थी कि एक न एक दिन इन वर्गों को भी वे प्रतिनिधित्व और अवसर दिए जाएंगे जिनके वे हकदार हैं। हमारे जीवन पर कई लोगों के व्यक्तित्व का प्रभाव रहता है। जिन लोगों से हम मिलते हैं, हम उन जिनके संपर्क में रहते हैं, उनकी बातों का प्रभाव पड़ना स्वाभाविक है। लेकिन कुछ ऐसे व्यक्ति भी होते हैं जिनके बारे में सुनकर ही आप उन्हें प्रभावित हो जाते हैं। मेरे लिए ऐसे ही रहे जननायक कर्पूरी ठाकुर। यह लेख प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के शब्दों में है। आज कर्पूरी बाबू की सौवीं जयंती है, जो मुझे उनसे कभी मिलने का अवसर तो नहीं मिला, लेकिन उनके साथ बेहद करीब से काम करने का कैलाशपति मिश्र से मैंने उनके बारे में बहुत कुछ सुना है। सामाजिक न्याय के लिए कर्पूरी बाबू ने जो प्रयास किए उनसे करोड़ों लोगों के दैनिक जीवन में बड़ा बदलाव आया। उनका संबंध नाई समाज यानी समाज के अति पिछड़े वर्ग से था। अनेक चुनौतियों को पार करते हुए उन्होंने कई उपलब्धियां हासिल की और जीवन भर समाज के उत्थान के लिए काम किया। उनका पूरा जीवन जीवन सादगी और सामाजिक न्याय के लिए समर्पित रहा। वे अपनी अंतिम सांस तक सरल जीवन शैली और विनम्र स्वभाव के चलते आम लोगों से गहराई से जुड़े रहे। उनके साथ काम करने वाले लोग याद करते हैं कि कैसे वे इस बात पर जोर देते थे कि उनके किसी भी व्यक्तिगत कार्य में सरकार का एक पैसा भी इस्तेमाल नहीं होगा। ऐसा ही एक वाकया बिहार के उनके मुख्यमंत्री रहने के दौरान हुआ, जब राज्य के नेताओं की एक कॉलोनी बनाने का निर्णय हुआ था, लेकिन उन्होंने अपने लिए कोई ज़मीन नहीं ली। जब भी उनसे पूछा जाता कि आप ज़मीन क्यों नहीं ले रहे, तो वे बस विनम्रता से हाथ जोड़ देते। 1988 में जब उनका निधन हुआ तो कई नेता श्रद्धांजलि देने उनके गाँव गए। कर्पूरी जी के घर की हालत देखकर उनकी आंखों में आंसू आ गए कि इतने ऊंचे पद पर रहे व्यक्ति का घर इतना साधारण कैसे हो सकता है। कर्पूरी बाबू की सादगी और एक लोकप्रिय किस्सा 1977 का है, जब वे बिहार के मुख्यमंत्री बने थे। तब केंद्र और बिहार में जनता सरकार में थी।
उस समय जनता पार्टी के नेता लोकनायक जयप्रकाश नारायण यानी जेपी के जन्मदिन के दिन कई नेता पटना में इकट्ठा हुए। उनमें शामिल मुख्यमंत्री कर्पूरी बाबू का कुर्ता फटा हुआ था। ऐसे में चंद्रशेखर जी ने अपने अनूठे अंदाज में लोगों से कुछ पैसे दान करने की अपील की ताकि कर्पूरी जी नया कुर्ता खरीद सके। लेकिन कर्पूरी जी ने इसमें एक मिसाल कायम कर दी। उन्होंने पैसा तो स्वीकार कर लिया, लेकिन उसे मुख्यमंत्री राहत कोष में दान कर दिया। सामाजिक न्याय तो उनके मन में रचा बसा था। उनके राजनीतिक जीवन को एक ऐसे समाज के निर्माण में प्रयासों के लिए जाना जाता है जहां सभी लोगों का संसाधनों का समान रूप से वितरण हो और सामाजिक हैसियत की परवाह किए बिना उन्हें अवसरों का लाभ मिले। उनके प्रयासों का उद्देश्य भारतीय समाज में पैठ बना चुकी कई असमानताओं को दूर करना भी था। अपने आदर्शों के लिए कर्पूरी ठाकुर की प्रतिबद्धता ऐसी थी कि उस कालखंड में भी जब सब ओर कांग्रेस का राज था, उन्होंने कांग्रेस विरोधी लाइन पर चलने का फैसला किया, क्योंकि उन्हें काफ़ी पहले ही इस बात का अंदाजा हो गया था कि कांग्रेस उन्हें बुनियादी सिद्धांतों से भटक गई है। कर्पूरी ठाकुर की चुनावी यात्रा 1950 के दशक के प्रारंभिक वर्षों में शुरू हुई और यहीं से वे राज्य के सदन में एक ताकतवर नेता के रूप में उभरे हैं। वे श्रमिक वर्ग, मजदूर, छोटे किसानों और युवाओं के संघर्ष की सशक्त आवाज बने। शिक्षा एक ऐसा विषय था जो कर्पूरी जी के हृदय के सबसे करीब था। उन्होंने अपने पूरे राजनीतिक जीवन में गरीबी को शिक्षा मुहैया कराने और कोई कसर नहीं छोड़े। वे स्थानीय भाषाओं में शिक्षा देने के बहुत बड़े पैरोकार थे ताकि गांवों और छोटे शहरों के लोग भी अच्छी शिक्षा प्राप्त करें, सफलता की सीढ़ियां चढ़ें। मुख्यमंत्री रहते उन्होंने बुजुर्ग नागरिकों के कल्याण के लिए भी कई अहम कदम उठाए। लोकतंत्र के लिए उनका समर्पण भाव भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान ही दिख गया था, जिसमें उन्होंने अपने आप को झोंक दिया। उन्होंने देश पर जबरन थोपे गए आपातकाल का भी पुरजोर विरोध किया। समाज के पिछड़े और वंचित वर्गों को सशक्त बनाने के लिए जननायक कर्पूरी ठाकुर ने एक ठोस कार्य योजना बनाई थी। यही सही तरीके से आगे बढ़े, इसके लिए पूरा एक यंत्र तैयार किया गया था। यह उनके सबसे प्रमुख योगदानों में से एक है। उन्हें उम्मीद थी कि एक न एक दिन इन वर्गों को भी प्रतिनिधित्व और अवसर जरूर दिए जाएंगे जिनके वे हकदार हैं। हालांकि उनके इस कदम का काफ़ी विरोध हुआ, लेकिन वे किसी भी दबाव के आगे झुके नहीं। उनके नेतृत्व में ऐसी नीतियों को लागू किया गया जिनसे एक ऐसी समावेशी समाज की मजबूत नींव पड़ी जहां किसी के जन्म से उनके भाग्य का निर्धारण ना होता। उनमें किसी के प्रति रत्ती भर भी कड़वाहट नहीं थी। यही तो उन्हें महानता की श्रेणी में ले आता है। हमारी सरकार निरंतर कर्पूरी जी की प्रेरणा लेते हुए काम कर रही है। यह हमारी नीतियों और योजनाओं में भी दिखाई देती है, जिससे देश भर में सकारात्मक बदलाव आया है। भारतीय राजनीति की सबसे बड़ी त्रासदी यह रही है कि कर्पूरी जी जैसे कुछ नेताओं को छोड़कर सामाजिक न्याय की बात बस एक राजनीतिक नारा बनकर रह गई है। कर्पूरी जी के विजन से प्रेरित होकर हमने एक प्रभावी गवर्नेंस मॉडल के रूप में लागू किया है। मैं विश्वास और गर्व के साथ कह सकता हूं कि भारत के 25 करोड़ लोगों को गरीबी से बाहर निकालने की उपलब्धि पर आज जननायक कर्पूरी जी जरूर गौरवान्वित होंगे। गरीबी से बाहर निकलने वाले समाज के सबसे पिछड़े तबके के लोग सबसे ज़्यादा हैं। आज़ादी के 70 वर्ष बाद भी बुनियादी सुविधाओं से वंचित हैं।
आज हम सैचुरेशन के लिए प्रयास कर रहे हैं ताकि प्रत्येक योजना का लाभ शत प्रतिशत लाभार्थियों को मिले। इस दिशा में हमारे प्रयास सामाजिक न्याय के प्रति सरकार के संकल्प को दिखाते हैं। आज जब मुद्रा ऋण से अन्य पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति, जनजाति समुदाय के लोग उद्यमी बन रहे हैं तो इससे karpuri Thakur जी के आर्थिक स्वतंत्रता के सपने पूरे हो रहे हैं। इसी के तरह हमारी सरकार ने एससी, एसटी, ओबीसी आरक्षण का दायरा बढ़ाया है और हमें ओबीसी आयोग की स्थापना करने का भी अवसर प्राप्त हुआ, जो कि कर्पूरी जी के दिखाए गए रास्तों पर काम कर रहा है। कुछ समय पहले शुरू की गई पीएम विश्वकर्मा योजना भी देश में ओबीसी समुदाय के करोड़ों लोगों के लिए समृद्धि के नए रास्ते बनाएगी। मेरे जैसे अनेक लोगों के जीवन में कर्पूरी बाबू का प्रत्यक्ष और परोक्ष योगदान रहा है। इसके लिए मैं उनका सदैव आभारी रहूंगा। दुर्भाग्यवश हमने उन्हें तब खोया जब देश को उनकी सबसे अधिक जरूरत थी। आज भले वे हमारे बीच नहीं है, लेकिन जन कल्याण के अपने कार्यों की वजह से करोड़ों देशवासियों के दिल और दिमाग में जीवित है। वे एक सच्ची जननायक है।